नमिश्कार दोस्तो स्वागत थे आपका फिर से एक नई वीडियो में दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं चैट स्पिन रेंडम वीडियो चैट अप्लिकेशन के बारे में आज की वीडियो में हम जानेंगे इस अप्लिकेशन को कैसे यूज करना है आप चाहो तो वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हो या फिर दोस्तो आप डिरेक्ली प्ले स्टोर से भी जाके इसे डाउनलोड कर सकते हो कुछ इस तरह का आपको आइकन देखने को मिलेगा आप डिरेक्ली इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड करके इंस्टोल कर सकते अपने फोन में ये बिल्कुल फ्री अप्लिकेशन है और दोस्तो जब इसे आप डाउनलोड कर लोगे तो मैं इसकी प्ले स्टोर पर अगर रेटिंग दिखाऊं तो देख सकते हैं 4.0 की स्टार रेटिंग है दोस्तो और 1.0 प्लिकेशन के बहुत अच्छे डाउनलोड और बहुत अच्छी रेटिंग के साथ है दोस्तो इस application की एक खास बात मैं आपको बता हूँ अगर आप इसे बिना download किये इसे use करना चाहते हो तो आप इसे बहुत ही असानी से कर सकते हो ये दोस्तो आप कैसे करोगे मैं आपको बताता हूँ आपने क्या करना है दोस्तो आपने mobile phone या फिर laptop में Google Chrome browser को open कर लेना है और ज इनकी website पर चले जाएंगे और as it is दोस्तो सेम प्रोसेस है जो मैं आपको application में बता रहा हूँ सेम इसी प्रोसेस को follow करके आप website के जरीए भी फ्री में video call कर पाएंगे तो जब दोस्तो इसे डाउनलोड कर लेते हैं आप तो चलिए इसे open करते हैं और open करने के बाद दोस्तो यहाँ पर आपको देख सकते हैं facebook और यहाँ पर gmail के जरीए login को option आया था मैंने already यहाँ पर कर रखा था इस वज़े से इसने automatic deduct कर लिया जब आप first time इसे open करेंगे तो आपको gmail या facebook से sign in करना होगा या फिर दोस्तो आप बीना login के भी यहाँ पर आप chatting कर सकते हैं directly उसके आपको क्या करना होगा दोस्तों यहाँ पर आपको जो अपना जेंडर सेलेक्ट करना होगा और नीचे की तरफ यहाँ पर इस वाले option पर इस तरह से on कर देना होगा on करने से दोस्तों जो इनकी term and condition को आप allow कर रहे हो इसका मतलब यह है कि आप 18 प्लस हो और उसके बाद दोस दोस्तों यहाँ पर मैंने on करते हैं यहाँ पर जो automatic ही video call connect हो गई तो दोस्तों यहाँ पर कुछ settings दी गई है पहले उसके बारे में जान लेना आपके लिए जरूरी है तो देख सकते हैं यहाँ पर एक चोटा सा setting option दिया है यहाँ पर आपको काफी सारी setting देखने को मिलती है तरह तरह के आपको filter यहाँ पर मिल जाते हैं आप चाओ तो live video call करते हैं यूज कर सकते हो और दूसरा दोस्तों यहाँ पर आपको gender का option दीखेगा gender के option में दोस्तों एक खास बात यह है कि यहाँ पर देख सकते हैं आप अगर everyone select करते हो तभी आप यहाँ पर free में video call कर पाते तभी आप free में बात कर पाएंगे और यहाँ पर आपको country का option देखने को मिलता है यहाँ पर आप देख सकते हैं काफी सारी यहाँ पर country दी गई हैं तो किसी भी country को अगर आप select करते हो उसी country में आप भी जो call कनेक्ट होगी यहाँ पर मैं all country कर देता हूँ ताकि जो video call है ज् यह है दोस्तों यहाँ पर इस application की setting और यहाँ पर नीचे आप इस वाले option पर क्लिक करके चाहो तो आप अपने जो live video chat है उसे share भी कर सकते हो और यहाँ से message करके भी आप बात कर सकते हो तो चलिए video call connect करने के लिए दोस्तों simply यहाँ पर start chat पर इस तरह क्लिक करोगे और देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर हमारी video call connect हो चुकी है इस तरह आपको अगर जो video call यहां से change करना है तो यहाँ पर click करके इस तरह से आप change कर सकते हो तो दोस्तों देख सकते हैं बहुत ही easy है यहाँ पर free में video call को करना दोस्तों एक चीज में आपको बताओं अगर आप free में female से बात करना चाते हो तो आपको यहाँ पर जो video call को इस तरह बार बार change करना होगा तो हो सकता है दोस्तों यहाँ पर जो आपकी जो call है female के पास connect हो जाए और यही दोस्तों एक तरीका है यहाँ पर female से बात करने का तो दोस्तों यहाँ पर दूसरा जो तरीका है वो बेड है त दोस्तों यहां पर आपको बार-बार इस तरह से change करना होता है। तो उमीद करते हैं दोस्तों आपको chats mean random video chat application के बारे में सारी जनकारी मिलगी होगी। अगर दोस्तों आपको इस application से related कोई भी question या doubt हो तो मुझे comment करके जरूर पूछे। अगर आपको वीडियो अच्छे लगी दोस्तो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें और साथी साथ चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलें वीडियो को पूरा देखने के लिए दोस्तो आपका बहुत बहुत धन्यवा थेंक्स पर वचिंग